तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं Last day rules Survival. तो गाइस आप लोग कमेंट करके बोल रहे थे कि भाई आप अपने बेस की वाल की डबल हेल्थ करते हैं, वो हमें भी सिखाओ और उसके लिए एक वीडियो बनाओ। तो आज मैंने एक फुल टू वीडियो बना दिया है जिसमें मैं आपको सारी जानकारी दूंगा कि बेस की वाल की डबल हेल्थ करने के लिए क्या क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ती है और क्या क्या करना पड़ता है, ठीक है। तो पूरा वीडियो देखना और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, और जितने भी भाई लोग हैं जिन्होंने अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया तो वो लोग सब्सक्राइब कर ले यार, ठीक है, क्योंकि हम लोग ऐसे खास वीडियो आप सभी के लिए बनाते रहते हैं। तो देखो गाइस, सबसे पहले तो अगर आपको अपने बेस की वाल की या सीलिंग की या बेस की मतलब फाउंडेशन की डबल हेल्थ करनी है तो आपको ये जो एनर्जी आउटर वाल है इसकी रेसिपी आपके पास में होनी चाहिए, ओके। अब आपके पास में अगर आउटर वाल नहीं है तो आप लोग पर्पल रूम करो। पर्पल रूम में एक बॉक्स ऐसा होता है जिसमें से हमें आउटर वाल मिलती है, ठीक है। मतलब ये डबल हेल्थ का जितना भी सामान है ना, ये एक बॉक्स रहता है उसी में मिलता है। ये एमओ चेस्ट या एडवांस एमओ चेस्ट में नहीं मिलता है। बाकी कभी मिल जाए तो वो एक अलग बात है, लेकिन मुझे तो ये अधिकतर मतलब एक बॉक्स रहता है पर्पल रूम में, उसी में मिलता है। तो देखो, एक तो मैंने बता दी वो आउटर वाल, उसकी ज़रूरत पड़ेगी। दूसरी है मतलब एनर्जी जर्नल कंट्रोल और एक रेक्टर। ये तीन चीज़ें होती है बस, इससे आप अपने बेस की डबल हेल्थ कर सकते हैं, ओके। तो मैंने अभी तक सिर्फ तीन आइटम बताए हैं, ठीक है। वैसे एक बात मैं बता दूं, जो आउटर वाल है उसकी जब आप रेसिपी निकालोगे और उसको बनाओगे तो उसमें स्टील भी लगेगी, और काफ़ी ज़्यादा स्टील आप मतलब जब बनाओगे तो आपकी काफ़ी ज़्यादा स्टील ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि आउटर वाल बनाने के लिए स्टील की ज़रूरत पड़ती है। बाकी आपको चाहिए एनर्जी क्वार्ट्स और इसी के साथ साथ आपको चाहिए एनर्जी सोर्स, ठीक है। तो ये दो चीज़ें और आपको चाहिए, और ये मिलेगी आपको जो स्प्रिट मॉन्स्टर होता है उसको किल कर लेना। और अगर जैसे कि उसको किल करके इतना ज़्यादा ये एनर्जी सोर्स और ये क्वार्ट्स नहीं हो पाए तो एक और तरीका है हेलीकॉप्टर फोड़ना। उसमें मतलब एनर्जी माइनिंग करने का डिवाइस मिलेगा, उससे आप लोग एनर्जी माइनिंग कर सकते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद दूसरा एक और डिवाइस मिलता है, उसमें आप उसको रिफाइन कर सकते हैं, बिल्कुल ईजी तरीका है। तो चलो ये सारी चीज़ें मैंने बता दी। अब मैं यहाँ पे आउटर वाल की रेसिपी निकाल रखा हूँ, तो मैं बना लेता हूँ आउटर वाल। आउटर वाल बनाने के लिए हमें जिस आइटम की ज़रूरत पड़ती है वो आप लोग देख सकते हो, स्टील और स्पेयर और इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स, साथ में एनर्जी क्वार्ट्स की तो ज़रूरत आपको पड़ेगी ही पड़ेगी। तो देख लो अभी मैं लगभग सत्तर के लगभग मैंने ये बना ली है आउटर वाल, ओके। अब देखो आपका जो बेस है, एक बार सर्वर में सोच के देखो आपका बेस अपग्रेड रहेगा स्टील या आयरन से। तो मैं उसी तरह से बेस को स्टील से अपग्रेड कर दिया हूँ, क्योंकि लकड़ी के बेस पे यार क्या लगाया आउटर वाल, ठीक है, वो भी तो बात होती है। तो इसीलिए बेस ज़्यादा से ज़्यादा अपग्रेड रहना चाहिए, उसी के बाद ये चीज़ काम आएगी। तो चलो अब मैं इसमें मेंटेनेंस का कुछ सामान डाल दिया हूँ कैबिनेट में, और अब हम अपना काम शुरू करेंगे गाइस, ओके।
तो अब देखो यहाँ पे तो इतनी जगह है नहीं, यहाँ पे तो एक तरह से मान लो ये अपना लूट रूम है, यहाँ पे हम लोग अपनी लूट रखेंगे। तो उसके बाद में जो मतलब रेक्टर है और जर्नल कंट्रोल है वो कहाँ पे लगाना है वो आप लोग लगा सकते हो ऊपर की साइड में अपने बेस पर। ओके, तो मैं ऊपर की साइड जाता हूँ और ऊपर की साइड में बेस को थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। उसके बाद में हम लोग लगाएंगे रेक्टर और एनर्जी कंट्रोल। अब मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से आप सभी को समझाऊंगा ताकि आप लोगों के पूरी बात समझ में आ जाए। हालांकि इसका वीडियो शायद ही किसी ने बनाया होगा और अगर बनाया भी होगा ना तो आप लोग समझ नहीं पाए होंगे, तो इसलिए मैं आज आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से समझाऊंगा ताकि आप लोगों के पूरा समझ में आ जाए और आप आसानी से डबल हेल्थ कर पाए अपने बेस की। गाइस आगे मैं आप सभी को ये भी बताऊंगा, मतलब बॉम्ब लगा के भी बताऊंगा वाल पे कि जब रेड होती है तो ये किस तरह से काम करती है, वो सब कुछ बताऊंगा। तो इसलिए वीडियो को पूरा देखते रहना, क्योंकि हम कभी भी अधूरी चीज़ नहीं बताते, पूरी करके बताते हैं। तो मैंने रेक्टर लगा दिया है, रेक्टर की ज़रूरत पड़ती है गाइस, आगे आपको पता चलेगा। और ये मैंने लगा दिया है एनर्जी जर्नल कंट्रोल। मेन काम एनर्जी जर्नल कंट्रोल करेगा अपना। ओके, रेक्टर क्या काम करेगा वो भी मैं बताऊँगा आप सभी को। पहले इसको पैक कर देता हूँ। पैक इसलिए कर रहा हूँ, एक बार मतलब सर्वर में सोच के देखो, कोई भी बंदा ऊपर की तरफ से भी रेड कर सकता है ना, तो ऊपर की साइड में वाल होनी ही चाहिए, मतलब सीलिंग होनी चाहिए, वाल नहीं यार। तो गाइस इतना काम अपना कंप्लीट हो चुका है, अब इसको अपग्रेड करना बाकी है। नहीं तो क्या है कि जैसे कि मान लो कोई बंदा रेड करे ना सर्वर में अपने बेस पे, तो वो ऊपर की साइड से रेक्टर और जर्नल कंट्रोल को तोड़ भी सकता है। फिर उसके बाद एंड टाइम पे आप कैसे लगाओगे, तो इसलिए अपग्रेड तो करना बनता है भाई। चलो तो मैंने अपग्रेड कर दिया है, इसमें थोड़ा सा और ज़्यादा आयरन और स्टोन मैं डाल देता हूँ। तो गाइस जो डबल हेल्थ की बात है वो मेन काम अब ही शुरू होगा, क्योंकि अब है ना मतलब आउटर वाल भी बन चुकी है, तो अब मैं आउटर वाल लगा देता हूँ। इसको लगाने का एक तरीका होता है, मतलब आप इसको शॉर्टकट में लेकर लगाने की ट्राई करेंगे ना तो ये नहीं लगेगा। जैसे ही आप मतलब ये फाइल ओपन करोगे ना तो उसके बाद में यहाँ पे नीचे की साइड में एक ऑप्शन अलग से आ जाएगा, आप लोग देख सकते हो इंस्टॉल एनर्जी आउटर, ऐसा कुछ ऑप्शन आ जाएगा। इस पर आप क्लिक करोगे तो सामने की साइड में जहाँ पे आपका एम रहेगा वहाँ पे आउटर वाल लग जाएगी। तो देखो मैं अभी आउटर वाल लगाता जा रहा हूँ, पूरे बेस में लगाऊंगा। उसके बाद मैं अभी तक देखो एक चीज़ और मैं बताऊँ आप सभी को, जहाँ पे मैं आउटर वाल लगा रहा हूँ वहाँ पे डबल लाइन हो गई ना, पहले सिंगल थी फिर डबल लाइन हो गई, तो एक हेल्थ तो रहती है अपनी वाल की, दूसरी हेल्थ जो है वो है इस आउटर वाल की। तो चलो पहले लगा ही देता हूँ यार, उसके बाद मैं सारा काम बताऊंगा आप सभी को आगे का। ओके तो गाइस अभी देख लो कि नीचे का जो फ्लोर है अपना, जैसे कि एक तरह से लूट रूम है अपना, वहाँ पे मैंने आउटर वाल लगा दी है, और ऊपर वाला जो फ्लोर है यहाँ पे भी मैंने आउटर वाल लगा दी है।
अब करते हैं इन दोनों को स्टार्ट, ठीक है। तो मैं बताता हूँ आप सभी को, ये तो है अपना एनर्जी जर्नल कंट्रोल। तो इन दोनों में क्या डालना है वो भी मैं आप सभी को बता देता हूँ। एनर्जी सोर्स इन दोनों में लगेगा, मतलब डालना पड़ेगा। तो जो रेक्टर है ना, रेक्टर में आप लोग कम भी डाल सकते हो, लेकिन पहले हमें रेक्टर और एनर्जी जर्नल कंट्रोल को कनेक्ट करना पड़ेगा। तो मैंने कनेक्ट कर दिया है, देख लो इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा बिल्कुल ईजी तरीके से। अब उसके बाद में ये एनर्जी सोर्स मैं डाल देता हूँ, इसमें ज़्यादा की ज़रूरत नहीं, सौ ही काफ़ी है। आप लोग पचास भी डाल सकते हो, पचास भी काफ़ी चल जाएगा इसमें। ज़्यादा हमें एनर्जी सोर्स डालना है इसमें, क्योंकि मेन काम यही करेगा एनर्जी जर्नल कंट्रोल। तो एक हज़ार मैंने डाल दिए एनर्जी सोर्स। अब देखना मतलब किस हिसाब से ये खाएगा। उसमें तो कम हुआ है एक, और इसमें देख लो कितना खा गया है एक साथ, क्योंकि यही एनर्जी देता है। रिएक्टर तो बस एक तरह से पहुंचाने का काम करता है, मतलब एक तरह से जैसे बिजली चलती है ना, तो बिजली पहुंचाने का काम करता है रिएक्टर, इसलिए लगता है रिएक्टर तो। क्योंकि इतना जो मतलब वो होता है ना, जो लोड रहता है वो अकेला ये जर्नल कंट्रोल नहीं उठा सकता, तो इसलिए रिएक्टर की मदद से हर जगह तक पावर पहुंच पाता है। बस ये मान लो आप लोग, सीधा मतलब मैंने सिंपल तरीका तरीके में समझाया है आप सभी को। तो ये देखो गाइस, अब जैसे मैंने एनर्जी सोर्स डाला है जर्नल कंट्रोल में, और ये देखो डबल हेल्थ हो चुकी है, कई जगह नहीं भी हुई है, यहाँ पे तो मैंने वो लगाया ही नहीं यार। अब ये भी भर जाएगी अभी थोड़ी देर में लाइन। लेकिन आप लोग देख रहे हैं कि ऊपर की साइड में जो एक लाइन है वो तो है मतलब अपनी वाल या सीलिंग उनकी, और दूसरी जो लाइन आ रही है वो उसकी है जो हमने अभी ये आउटर वाल लगाई है। अब वो चार्ज हो चुकी है पूरी तरह से। अब इसमें मैंने और ये आउटर वाल लगाई है ना, तो दोबारा डालना पड़ेगा एनर्जी सोर्स। तो ये देखो अभी ये भरने लग गई है, चार्ज होने लग गई है पूरी तरह से। एक बार चार्ज हो जाए उसके बाद में मैं आप सभी को आगे की जानकारी दूंगा। तो ये देखो गाइस, दूसरी लाइन बिल्कुल पूरी तरह से ब्लू कलर की हो चुकी है, थोड़ा सा अलग है, मतलब ब्लू कलर नहीं है पूरा। तो हर जगह की डबल हेल्थ हो चुकी है गाइस। तो बस इस तरह से डबल हेल्थ हो जाती है। लेकिन अभी तक अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि भाई सब कुछ समझ गए अब तो हटाओ, लेकिन अभी आगे काम की चीज़ बताऊंगा। डबल हेल्थ तो कर ली, लेकिन अगर कोई रेड करेगा ना तो आसानी से वो रेड करके चला जाएगा, डबल हेल्थ ये काम नहीं करेगी। ओके, तो आगे का वीडियो देखना, उसके बाद मैं बताऊंगा कि क्या तकनीक है आगे की। आगे वैसे भी मैं आप सभी को एक तरह से इस बेस पे रेड करके खुद दिखाऊंगा कि मतलब ये किस तरह से काम करता है। तो अभी मैंने एक तरह से एनर्जी जर्नल कंट्रोल को बंद कर दिया है गाइस, और इसके साथ साथ मैंने रेक्टर में से भी एनर्जी सोर्स निकाल लिया है।
अब कोई दिक्कत नहीं है, मतलब एक तरह से डबल हेल्थ हो चुकी है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई अब कोई अगर बॉम्ब लगाएगा तो मतलब डबल हेल्थ है तो डबल हेल्थ को ख़त्म करना पड़ेगा बॉम्ब लगा के, डबल बॉम्ब लगेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, मैं आपको बॉम्ब लगा के दिखाई देता हूँ। तो ये देखो गाइस, मैंने सी फोर लगा दिए हैं और आप लोग देख सकते हो मैंने अभी फ़िलहाल एक सी फोर लगाया है। और ये देखो ऊपर वाली हेल्थ जा रही है ना, आप लोगों ने देखा। अब ये क्यों जा रही है? असल में अगर देखा जाए तो नीचे वाली जो हेल्थ है मतलब एनर्जी की, वो जानी चाहिए। तो उसका मैं बताऊंगा आप सभी को। आप लोगों ने सोच लिया था ना कि भाई हो गई डबल हेल्थ, सही है, लेकिन उसमें भी एक बात होती है, अभी आगे दिखाऊंगा मैं एक बार आपको। अभी फ़िलहाल मैं ऐसे करके दिखा रहा हूँ रेड। तो ये देखो, ये एक बार पूरी हेल्थ चली जाए उसके बाद में आगे क्या होगा वो भी मैं दिखाता हूँ आप सभी को। चलो तो लगभग एक या दो सी फोर और लगेंगे। टोटल मैंने इस पर ग्यारह सी फोर लगा दिए हैं गाइस, एक सी फोर और लगेगा, बारह लग चुके हैं टोटल। अब देखते हैं, ये देखो अगर अभी मतलब देखा जाए तो ये वाल टूट गई होती, ठीक है, तो एनर्जी सिर्फ अभी तक इतना सा काम कर रही है कि उस वाल को रोक रखी है, ठीक है। ये टूट गई, एक सी फोर और लगाते ही। अगर सिंपल ऑयल बॉम्ब भी लगता तो शायद ये वाल टूट जाती। तो गाइस यहाँ पे मैंने देखा कि लगभग सिर्फ एक बॉम्ब का पावर बढ़ा है इसका वाल का, आपको भी यही लगा होगा। वैसे अगर सिंपल ऑयल बॉम्ब भी लग जाता ना तो भी स्टील की वाल टूट जाती लास्ट में, ठीक है। लेकिन फिर भी आप लोग ये मान लो कि मतलब वाल रुकी हुई थी, और कई बार हो सकता है कि नहीं भी रुके। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि फिर भाई डबल हेल्थ करने का फ़ायदा ही क्या है, इसको मत ही करो। तो अब मैं बताता हूँ कि असल में डबल हेल्थ रियल में होती कैसे है। डबल हेल्थ तो हमने कर दी लेकिन उसका पूरा फ़ायदा नहीं उठाया। अब मैं बताऊंगा आपको पूरा फ़ायदा कैसे उठाते हैं। तो अब मैंने अपने बेस की हेल्थ वापस पूरी फुल कर दी है, मतलब बेस को रिपेयर कर दिया है पूरी तरह से। और यहाँ पे मैंने एनर्जी सोर्स डाल दिया है और इसमें भी मैंने एनर्जी सोर्स डाल दिया है, मतलब अब ये दोनों चालू है, मतलब रेक्टर और जर्नल कंट्रोल दोनों स्टार्ट है, ठीक है। अब मान लो कि एक बार आपके बेस पे रेड हो रही है ऑनलाइन, ठीक है, तो अब ये एक तरह से वर्क करेगा। वैसे हेल्थ कई जगह से कम है मेरे बेस की, पूरा रिपेयर मैंने नहीं किया, एक बार चार्ज हो जाए उसके बाद मैं रिपेयर भी कर दूंगा यार। मैं इधर का मैंने रिपेयर कर दिया था, उधर का नहीं किया, मैं हर जगह बॉम्ब लगा के देख लिया। तो अभी मैंने वाल की हेल्थ को रिपेयर कर दिया है, मतलब पूरे बेस को एक तरह से रिपेयर कर दिया है एक एक करके। और अब मैं बताता हूँ आप सभी को, मैंने एनर्जी जनरल कंट्रोल और रेक्टर दोनों में एनर्जी सोर्स डाल रखा है, इस टाइम पे वो स्टार्ट है, ठीक है। टोटल मेरे बैग में आप लोग देख सकते हो तीस सी फोर है, तो मैं पंद्रह अपने बैग में ले लेता हूँ। असल में देखा जाए तो बारह या तेरह सी फोर में एक वाल टूट जाती है, ये आप सभी को भी पता है। अब हम लोग ट्राई करते हैं, अब अपने मतलब रेक्टर और जनरल कंट्रोल दोनों स्टार्ट है। अब एक तरह से ये मान लो कि अपने बेस पे ऑनलाइन रेड हो रही है, यही सोचो आप लोग। तो ये देखो गाइस, ऊपर की छोड़ दो सीलिंग की, क्योंकि उसको मैंने रिपेयर नहीं किया था, उसको तो हटाओ एक तरफ।
यहाँ से रिपेयर ही करके आप सभी को दिखाई देता हूँ यार गाइस मैं, नहीं तो आप लोगों के मन में फिर से वो शक आ जाएगा। चलो इसकी भी हेल्थ कम है, इसकी भी कम है, इसकी भी कम है। अब एक बार इसको चार्ज हो जाने दो, जो दूसरी हेल्थ है एनर्जी वाली। अब देखो यहाँ पे मैं पंद्रह सी फोर लगा के आप सभी को दिखाता हूँ। अब एक हिसाब से देखा जाए तो ये वाल टूट जाएगी, लेकिन गाइस देखो अब आप बताओ, ये होता है मेन काम एनर्जी जर्नल कंट्रोल का और आउटर वाल का। अब आप लोग समझे, मतलब कि अब ये लगभग 20 से 21 सी फोर खाएगी एक वाल, तब जाके टूटेगी। तो असल में ये जो बना है ना, मतलब ये जो रेक्टर एनर्जी जर्नल कंट्रोल और ये आउटर वाल, ये ऑनलाइन रेड के लिए बना है कि मतलब बंदा बॉम्ब लगाएगा, आप इनको स्टार्ट कर दो उस टाइम पे, और स्टार्ट करने के बाद में लगभग एक ही वाल पे 20 सी फोर लगेंगे। अब यहाँ पे ट्राई करते हैं, यहाँ पे मेरे पास में 20 सी फोर है तो मैं लगा देता हूँ अच्छे खासे, ठीक है। एक मिनट रुकता हूँ थोड़ा सा, अगर वाल टूट जाएगी तो आप लोग सोच लेना, और अगर नहीं टूटी तो गाइस देख लो आप लोग कितने सी फोर लगाए मैंने, सोलह सी फोर लगा दिए मैंने और वाल नहीं टूटी है भाई। और अब टोटल लग चुके हैं बीस सी फोर। अब तो ये वाल टूटेगी टूटेगी, लेकिन नहीं टूटी है। तो ये फ़ायदा होता है असल में एनर्जी आउटर वाल का, और जर्नल कंट्रोल वो तो दोनों का मतलब एक तरह से साथ है। तो समझ गए होंगे आप लोग, इनकी हेल्थ आप लोग फुल रखो और इनको लगाए रखो, जर्नल कंट्रोल और रेक्टर को। फिर उसके बाद जैसे ऑनलाइन रेड होने लगे तो इनमें एनर्जी सोर्स डाल दो बस, तो ये स्टार्ट हो जाएंगे। उसके बाद में भैया जो बंदा बॉम्ब लगाने आएगा ना, रेड करने आएगा, उसको जहाँ पे अगर वो चार बॉम्ब लगा रहा है एक डोर पे, वहाँ पे उसको आठ बॉम्ब लगाने पड़ेंगे सी फोर, जैसे कि अगर स्टील का डोर है तो। अब देखो यहाँ पे ये है नॉर्मल, नॉर्मल डोर है, तो यहाँ पे मैं लगा देता हूँ, ये देखो मैंने लगा दिए हैं चार सी फोर। तो गाइस देखा आप लोगों ने, एक जो नॉर्मल स्टील का डोर होता है वो चार सी फोर में टूट जाता है, डबल डोर। ओके, अब इधर की साइड में भी डोर है, लेकिन ये है आउटर वाल वाला, तो इस पर भी मैंने चार सी फोर लगाए हैं। देखिए ये टूटता है नहीं, तो देखो नहीं टूटा है। अब फिर से मैं इस पर चार सी फोर लगा देता हूँ, डबल हो जाएगा ना फिर। अभी मैंने उस पर दो सी फोर लगाए हैं, मतलब टोटल छः हो जाएंगे। तो अभी भी देख लो कि ऊपर वाली हेल्थ पूरी तरह से फुल है। अब लगा देता हूँ ये जो बाकी बचे हुए हैं। तो गाइस टोटल कितने हुए, आठ हो गए ना। आठ में ये डोर टूट जाना चाहिए था, डबल हो गया, लेकिन फिर भी देख लो अभी तक नहीं टूटा है। नौ दस, दस सी फोर हो चुके हैं।
तो गाइस दस सी फोर में डबल डोर नहीं टूटा है, अब आप लोग बताओ। और ये ग्यारहवा सी फोर मैंने लगा दिया है। तो बस यही फ़ायदा होता है अगर कोई बंदा आपके बेस पे डोर टू डोर रेड कर रहा है, ऑनलाइन रेड चल रही है, तो एनर्जी आउटर वाल लगाने का यही फ़ायदा होता है। तो गाइस आज का वीडियो आप सभी को ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना यार। 300 लाइक का एम लगा रहा हूं, तो सभी भाई लोग लाइक बटन दबा दो यार। और जितने भी हमारे भाई लोग हैं जिन्होंने अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और डिस्कॉर्ड भी आप लोग हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।